शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें ऑ만ज के दोलें वीयोज के लिए में सकता में एकिनだけ का में मां। विए सब्सक्राइब के लिए एauthor अ कि सब्सक्राइब का झालज Lemja कि आजूलें विए सब्सक्राइब के लिए एका रिए समीटेए सब्सक्राइब जल्दी बैठो मिशाल भागनी की सारी थियारियों हो गई हाँ हो गई जल्दी बैठो ना तुम नहीं तुम मुझे पले दिखाओ क्या अब जी नमस्ते अरे पहले कुछ बताया नहीं यह सब कुछ अचानक अच्छा अच्छा अगर विशाल हमें टीना के बार में सब कुछ पहले ही बता देता तो वही तो मैं कह रही हूं इस टीना की ना घर का पता है नहीं उसके माबाब का विशाल नहीं भी न एक बार भी अपनी खंदं की इसद की बारे में नहीं सोचा बस कह दिया एक अनात लड़की से शादी करनी है तो यह ऐसा होता है क्या वो जो भी है विशाल की बसंद है और विशाल के खुशी में हमारी खुशी है वो सब तो ठीक है लेकिन किया तुम लोगो ने कभी ऐसा सुना है क्ट्रप कर लड़की की शादी की तयारी लड़की की घर में हो रही है त principle गर्टी जो भी है ठीक है इन शाड़ कर तयार अर वो किसी भी वक्त नीच चाहती हूँ विशाल भी ना फोन नहीं उठा रहा है कब से उसे फोन कर रहा हूँ, फोन ही नहीं उठा रहा है विशाल गया कहा है? वो उसका कोई दोस्ताने वाला तर सिजेलिंड से वो उसे एड़ोड भी पिक करने गया आलोक, वो तुमने उसे जाने दिया? तुम्हें पता है ना कि शादी के दिन मुरद से पहले दुल्ले का घर से बाहर निकलना अप्शकुन होता है तुमने कैसे जाने दिया आलोक, फिर से ट्राइ करो आलोक भीया वो टीना क्या हुआ टीना को? अभु दर्वजा नी खोल रही है कहा Motor? बताने इस मन्मुस का साया पढ़ गया हमाले घर पर मिशाल फों में उठारा वह टीना दर्वजा खोल लेही थी वो क्या रहा ए इस कर में टीना टीना दर्रवजा क्लो दर्वजदा खोल लो टीना टीना तीना, ओपन दो, दर्वाजा खोलो तीना तीना, तीना दर्वाजा क्यो नहीं खोल रही है कई उसे कुछ होतो नहीं गया दर्वाजा तो उठना पड़ेगा तीनका गया क्यफ इस तीना दर्वाजा यंदर से बंता ना इस अर्वाजा आप में मिलके बहाएए तो यह चाकू अंदा कैसे आया? ठीप, हमारा नहीं है, हमें नहीं पता है आप मिशाल के भाई हैं? ठीप, यह मेरी वाइप है, यह बुगा और यह सिस्टर अब जीए अब जीए क्या लगता है अभी तक तो हाक मत्या दिख रही है लेकिन आगे कब बोल नहीं सकते है आत्मे तक आप खून बंजा है जीए नहीं सकते है जीए चागू कदर डाउट लगने दुगास यह कह है देखा आथ पे गाव है गड़ बढ़ है यह विचाल कहा है पे पे शाइड है आज़ दिखाई नहीं दे रहा है वह एरपोर्ट के आज़ उसके फ्रेंड को पिकप करना है जो से जलन सार है लेकिन अभी तब आया नहीं कितने बजय की प्लाइट है उसकी तरहे साथ पचे की फ्लाइट थी साड़े साथ? अभी तो बारा मज रहे है अभी तक नहीं है प्रेडी? सार ज़रा पता लगा आप ज़रा नंबर दीजे विशाल का शी तो नंबर दो 105-105-2788 2788 तुलन मर्च की है तुला गायर है और तो और वो फोल में नहीं उठा रहा है तुलन मर्च की है थैंक्स सर विशाल से तो बात नहीं हो पाई सर लेकिन मैंने एअरोपोर्ट पे इंकौरी किये सर साड़े साथ बजी की स्विजरलेंड से आने वाली कोई भी फ्लाइट नहीं है क्या? विशाल नहीं चूरप बुला अबिजीड अबीजीड आढ़े किए खेंग विशाल आयरपोरट गया है एरवाल से गे बहुम एब थोड़ी देर पार इस खिरती से अंदर आ अँजर हो पर आपूना रहा विशाल अगर आयरपोर्ट नहीं गया तो कहा कोगा, कुछ बढा सकते हैं अप लोग मोड्यक जाग तकी कुछ बर्दा सकते हैं आपकेज़ कै एक नि जार्ड ऑई इस विशाल फ्रिंट के एक सहुल निए, है था sach, अब उल्यकार में प्रेद लोग में तुह आता है मोबाइल कंपनी इस विशाल का मोबाइल एक य यह सर सर मोबाइल कंपपनी से पता चरहा कि विशाल का सेल फोन इस जगे पे है लेकिन यहां आके देखा तो यह गाड़ी खड़ी है सर सर यह वही गाड़ी होगी जिसमें विशाल जा रहा था सर अरे लेकिन विशाल यहां पे आया ही क्यों होगा शाल कार में यहां तक आया है तब इसी से तो मिलने आया होगा यहां सर यहां पे तो कोई दिखनी रहा है और देखो न यह सब बन पड़ा है काम करते हैं कार को अच्छी तरसे चेक करते हैं शायद कुछ मिल जाए यह सर यहां दोड़ा है इक हो? कुछ aid kiss? किल चोड़ाँ को और यहां नौब्हां में अच्छी है क्षण को यहां दोल यहां बतालश बताल यहां कर दो दुटर खूँ आए ऐस दुटर क म我झ we फिदू Đेल latte साफ, विशाल तो मार चुका है साँ, बर गए? हाँ साँ तो यह सोचे रज़े के विशाल जीना का फूल करके फारा लोगा यहां तो विशाल को किसमें मार दे है? सार कहीं हो, इस सिंबरन ने तो नहीं मारा विशाल को जब बोड़ी पुटार साइ तो मोबाइल दे रहा है इसके हाथ में कुछ है यह क्या है? सार अब चायदे किसी लड़की कर नाखुन लग रहा है यहां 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 देखिये हमें पता है कि इस वक्त आप लोगों को तंग नहीं करना चाहिए मगर विशाल की खुनी को पकड़ने के लिए हमें आप लोगों की मदद की सुरत है तुझे क्या कूछ रह चाहते हैं आप लोग तो देखिये आप ने से कोई इस नाखून को पैचान सकता है यह नाखून हमें विशाल की लाश की मुठी में से में विशाल की मुठी में जिया विशाल सिमरं का ही है सिमरं का यह आप इतनी यकीन से कैसे कह सकती है विशाल सिर्वन को घर लेकर आता था तो सिम्रन के हाथों पर भी इसी ज़र का लाग कदर का नेर पॉलिश होता था आप में दिए के उन्गे अज़की आपको पता सिल जाएगा केर, थैंक यवें मच्छ सर, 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 एक बुरी ख़बर है सर जिसका भाई मर चुका हूँ, उससे और बुरी ख़बर क्या हो सकती है सर, हम लुट गए सर वो ये करोड उपाय जो बैंक में से निकाले थे कल रात ओफिस के तीचोरे से चोरी हो गए सर चोरी हो गए? क्या बिचे के रास्ते से भाग गई सिम्रन पिछे से भागने का रास्ता है? मालू में सर तो तुम ऐसे हवा में पदम उड़ा रहे हो सर मेरी समझ में ये नहीं आ रहा है कि अकर विशाल और सिम्रण एक दूसरे को इतना चाहते थे तो फिर विशाल टीना के पीछे क्यों भागा जा रहा था उसे शादी करने के लिए? ये बात मेरी समझ में भी नहीं आ रही है आप लोग मुझ से ही मिलना चाहते थे तो आप तिम्रण जी आप लोग सी आईडी से हैं? जी बताइए मुझ से क्यों मिलना हैं आप तो ऐसे अंजान बंडी जैसे आपको कुछ मालू भी नहीं है दिखे मेरी तबियत बहुत खराब है प्लीज मुझे साफ साफ बताइए कि आप लोग यहां क्यों आए हैं तुम विशाल और टीना को जानती हो? हां उन दोनों का ही खून हो गया है विशाल और टीना यह सब कैसे हो गया वो तो मैं आपको बताऊंगा ही ले बताईए आपके हाथ ते क्या हुआ यह बस ऐसे ही ऐसे ही मतलब वो चोट लग गई थी अच्छा मैं आपको बताता हूं क्या हुआ विशाल टीना को मारने के बाद इस जगे पे पौँचा जहां पर आप उसका पहले से इंतिजार कर रही थी जैसे विशाल भाओचा आप ने किसे तरह से उसे मार दिया मगर मरते वर्थ आपका यह नाख़ूम उसके हाथ मे रहगया क्यों यह नाख़ूुन में यह यह आई यह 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 नाखून मुझे समझ नहीं आ रहा है यह सब क्या हो रहा है सिम्रिन जी जब आपका DNA टेस्ट होगा ना तब आपको सब कुछ समझ में आ जाए DNA टेस्ट वो क्यों अब जर आपने यह पट्टी खोलिए प्लीज जल दिए वैसे बीस में बहुत दर्द हो रहा है अब यह जानना चाहते हैं कि यह नाखून आपके उंगली का है या नहीं समझी कि मेरा नाखून एकदम ठीक है इसमें बस चोट लग गई थी सिम्रन जी आपका प्रॉब्लम किया है आप दिखाती क्यों नहीं हाँ दिखाओ हम उसे मैं विशाल का इंतजार कर रही थी कना चाहता है काफी देर हो गई थी मुचे इंतजार करते हो हम दोनों हम दोनों सब को छोड़कर जाने ही वाले थे तब यह जैसे विशाल भांशा नहीं देखा कि एक लड़की इं के पास जा रही ती और रुसने भी जी जए वग्ख का सिक . टेखने लगी कि अगे अगर माजरा गया है विशाल यूस लड़की को पैसे से बारा बैग दिखा रहे है तब ही अचानक दो गुंदों ने आकर विशाल पर अमला कर दिया को तुम और वो और वो लड़की भी उनके साथ पैसे लेकर भाग गई अब अब आप अग्ः वी जो जो हूँ आप अजे श्ट यहाँ आप का जो आप आपज़ आप यहाँ, एसाप की आपज़ आ यहाँ बोलोग को का अब यहाँ ओ, ओ, मैं गॉडूद। तु ऐसे टूटा तुम्हारा नाखून, हम? हाँ Simran, अगर तुम्हार विशाल शादी करने वाले थे, तो फिर विशाल तीना को बीच में क्यूं लेके आए? तीना विशाल को ब्लैकमिल कर रही थी ब्लैकमिल? हाँ वो कैसे? शायद तीना को पता चल गया था कि विशाल ने अपने बड़े भाई के ऑफिस से पैसे चुराए है इसलिए विशाल ने तीना से शादी करने के लिए हाँ बुला अगर वो मना कर देता था तो तीना ये सब बाते सब को बताकर उसे बरबात कर देती और तुम्हें ये बात मालूम थी? हाँ हम दुनों मिलकर तीना को दोखा देने वाले थे सिम्रा ने खून हुआ है और जिस दिन तुम विशाल के साथ भागने वाली थी उसी दिन उसने अपने भाई आलोक के आफिस में से पैसे चुरा है तुम्हारी ये बात में विश्वास करना मुश्किल है हम तुम्हें नहीं छोड़ सकते हैं भाली थेचित में विश्यर्ड़ियर है कर दोznist के पैसे чувकform किम्हारी ये भागनी कि मुआए विश्यर्यू स्तप्रश्यू कि मुआदद़ से खूपर मुआथ कि मुआदद रान मुआदद कि तो तो जाने वाला नहीं है इवाद मेरे अच्छी तरह समझ भागई है पार आप आप यह थोड़ा यहां क्या कर रहा है बढ़ता है बस जैसे टेस्टिम को चूओ मिलेगा रख्यों दी पी लेता इस केमिकल को पी लेता तो अच्छा होता ना रहता बास ना बर्श्ती बास हुए ले बाई बस मेरा तो ट्रांसफर होने वारा खर आणिवे मेरा ट्रांसफर हो जाए से पहले में आप लोगों को एक इस्पोर्टेन बात बता दूँ आई यह यह टीना इसने आत्मत्य नहीं किया जे यह जो इसकी कलाई पर यह जो घाव है यह घाव इसने नहीं किया है इस घाव ने और चाकु मारने के दिशा ने यह सजेस्ट किया है कि किसी और ने चाकु से इसकी कलाई पर घाव किया है मतलब? मतलब यह है बॉस कि जब कोई आदमी अपनी कलाई पर खुद वार करेगा तो उसके चाकू का नेचरल मूमेंट होगा ऐसे मतलब घाव की गहराई यहाँ ज्यादा होगी और यहाँ कम लेकिन जब कोई दूसरा उस पर वार करेगा तो उसके चाकू का नेचरल मूमेंट होगा यहाँ अब घाव की गहराई यहाँ ज्यादा होगी और यहाँ कम यदि टीना की कलाई पर इसका मतलब साफ है बॉस टीना पर किसी और निवार की सब मेरे समझ में यह बात नहीं आ रही है अगर किसी ने टीना को चाकू से मारा रहे तो यह चिला इहीं है मैं बताती हूँ, सयर यह यह झा यह क्या है कॉटन कॉटन जी यह निए निन को मारते वक्त खुल फूनी ने उसके मूह में कॉटन के कुछ तुकड़े भर दिये तीना को मानने के बाद उसमें वह तुक्ड़े निकाल गिये और चुटके से चला गिया तो सकता ये बाल और वो खूल एक ग्यादमी का हूँ और सार, ये कुछ रूप हमें विशाल के शेरवानी में से मिल यह पैसे तो मैं विशाल केशेरवानी में से मिल आप ? जे कहींthe वही पैसे तो नहीं है, जो आलोग की ओफिस से चुराए गए थे मेहन, अगर यह चोरी नहोई होती, तो यह कॉन्ट्रेक्ट हम लोगों को मिल गया हो लेकिन सरे एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है बिन अ ताला तोड़े सेफ में से पैसे गायब कैसे हो गए यह बात तो है इसका मतलब चोर को सेफ का कोड मालूम था C.I.D. Mr. Meir, जी, एक बात बताईगे, जिस दिन विशाल और टीना की मौत होई थी, चोरी उसी दिन होई थी? Yes, sir. आप, sir, मैं यहा का मेनेजर, रोशन. Sir, उस दिन एक करोड रुपए हमने बैंक से निकाले थे, एक क्लाइन को देने के लिए. Okay, अच्छा, आपके पास वो जो चोरी हुए रुपए है, उनका कोई रिकॉर्ड है, कुछ लिख के रखे हैं अप लो? जी, sir, सारे नोटों के नंबर्स हमारे रेजिस्टर्स में लिखे हुए हैं. Great, hi. अजरा, वो रेजिस्टर्स लेके आई है, हमें चेक करना ये जो नोट से हैं, ये उन चुराइवे रुपए हमें से हैं क्या? जी, sir. नियाजी, टीना के बारे में कुछ और बता सकती है, क्या था? यही कोई एक दिर हकते पहले विशाल नहीं हमें उसे मिलाया था. विशाल ने बताया था कि टीना एक अनाथ लड़की है. विशाल से मिलने ओफिस में कौन कौन आता था? I mean, ओफिस स्टाफ के अलावा, कोई बाहर का अदमी? उस दिन से विशाल की आंटी दामनी जी उनसे मिलने आया करती थी. दामनी जी? अब तपक्का हो गया, सर. विशाल ने ही चोरी किया है. विशाल ने चोरी? मगर विशाल अपने ही ओफिस में चोरी क्यों करेगा? यही तो हम पता लागाने की कुशिश कर रहे हैं, निया जी. सर, विशाल जी हर वीकेंड पे एक पब में जाया करते थे. प्लाइक प्लाउंच पब, और वहां काफी पैसे भी खट्च करते थे. लए बार तो उनोंने मुझसे भी पैसे भावे हैं. मैंसी. तांक्यू, तांक्यू बहरे मच्च. शोलो, इस पब में चलके पता करते हैं, यह विशाल पैसे उड़ाता कैसे था. क्या? यही टीना है, नहीं सर, यह टीना नहीं है, सर, मैं टीना की फूट आपको दिखाता हूँ, पिंकी, पिंकी ज़रा वो इंप्लाई वाला रेइश्टर लेकर आना, जल दिसे, हम तो सिर्फ इसी टीना को जानते हैं, यह दूसरी टीना कहां से है, सर, मैं उस टीना की बात कर जो हमारे यहां बाहर टेंडर का काम करती है और जिसकी शादी विशाल से होने वाली थी जी सर, मैं आपको टीना की फोटो दिखा था, सर ये देखें सर, ये है टीना की फोटो ये क्या चटकर है? रामुनी जी, आप बार-बार आलो के आफिस में क्यो जाती थी? कुछ तो कारण होगा जो बार-बार ओफिस में जाकि आप विशाल का दिमाग खाती थी ? म.. मैं बस यूही हाल यद्धाल पूछने जाती थी हाल ओफिस ने जाती थी ? आप ओफिस की बॉस है ? नहीं कमपनी आपके नाम पे है ? नहीं तो फिर बार बार क्यों जाती थी आप? और आप लोग के आपस में जगड़े भी होने लगे थे? क्यों? जगड़ जगड़े? वह? किस बात पे जगड़े होते थे दामिनीजी? तेखें, आप लोग प्रीज इसके बारे में आलोग को कुछ मत बताईए क्यों? मैं आलोग को बीना बताए ओफिस जाती थी फिर भी आप बार बार जाती क्यों थी? मैंने विशाल को फोन पर किसी से बात करते हुए सुना था वह ओफिस से पैसे चुड़ाने का प्लान बना रहा था तो? तो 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 आपने उसे ब्लाकमेल करना शुरू किया हम अरे ये पैसे मांगती थी न उससे हम आप आप ने अक्यों किया हम किस बात के कमें थी आपके मेरे पास अपना कुछ भी रही है इस सब कुछ आलो का दिया हुआ है और जब भी उसे मुझा मिलता है अलोक इसी बात को लेकर मुझे ताने मारता है आप प्रेशाल को क्यों अरॉआए विशाल को? यहां क्या कह रहे हैं? क्यों मारा उसे? तेखे मिशाल को मैंने नहीं मारा मैं उसे ब्लाकमेल किया करती थी जब उसने आपको कहा कि वो सब कुछ आलोग को बता देगा, आपका दिमाग घुम गया फिर उसने अचानक शादी का प्लान बनाया और आपको ये पता चल गया था कि उसके शादी में कुछ गड़बर है और आपने इसी बात का फाइदा उठाया और उसे खतम करने का ओर्डर दे दिया नहीं, नहीं, ये सच नहीं है तो फिर सच क्या है? तो असली बात यह है कि विशाल ने एक दिन बहुत दारूपी और टीना के सामने खुछ बग दिया है और टीना उसे ब्लैक मेल करने लगी ये सर, यहां तक कि विशाल दर के मारे टीना से शादी करने तयार हो गया मगर शादी होने से पहले ही टीना का खुण हो गया बस यहीं पर गड़ड है सर गड़ड है क्या गड़ड है? तो जो टीना विशाल के खर पर मरी है, वो नकली है सर नकली थी? मतलब जो टीना विशाल को ब्लैकमेल कर रही थी वो गायब है और उसकी जगे पे कोई दूसरी लड़की का खोन हो गया है जी सर समझ में नहीं आया या असली टीना कब गायब हुई और कब ये नकली टीना विशाल के जिंदगी में खुश कुई ये नकली टीना सर विशाल के घर में गुश के बैटी थी शादी की तियारी कर रही थी और विशाल ने कुछ बोला नहीं मतलब यह विशाल सब गुट जानता था मैं तो यही सोच सोच के मरा जा रहा हूँ कि उस असली टीना का क्या हूआँगा कुछ तो हुआ होगा, Fredericks उस असली टीना का कुछ तो हुआ होगा एक और बात है, Sir विशाल के घर वाले बोल ले थे असली टीना अनाथ है उसका इस दुनिया में कोई भी नहीं है मतलब किसी से पूझ भी नहीं सकते कि असली टीना गई तो गई कहां बस सर यहीं प्याक्या ठक गया है ठीक है जो टीना गायब है उसके तो ना कोई माबाप है ना कोई रिष्टेदा लेकिन जो टीना मर गई है ये नकली वाली टीना उसका कोई न कोई तो होगा जैसे अब ये किसी ने तो इस नकली टीना को कहा होगा कि दो-तिन दिन के लिए तुम टीना बन जा और फिर शादी करने के बाद भाग जाओ पर सर ये शायद विश्चाल नहीं कहा होगा हाँ लेकिन दो-तिन दिन से तो ज़्यादा हो गए हैं और नकली टीना तो मर चुकी है ना वो किसी को फोन कर सकती है ना किसी को बता सकती है कि वो है कहाँ सर अब उपर जाके कोन किसको फोन करेगा सर तभी तो फ्रेडरिक्स तभी तो अब उसके घर वाले परिशान हो रहे होंगे और शायद उन्होंने पुलिस में जाकर उसके गायबोनी की रिपोर्ट लिखवाई होगी अरे हाँ सर ये बात तो मेरे दिमाग से निकल ही गई थी बस सो जल्दी से भागो और देखो मिसिंग परसंस रिपोर्ट देखो देखो किसी ने अपने लड़की के गायबोनी की रिपोर्ट लिखवाई है क्या पिछले साथ दिनों में और फ्रेडिक्स फोटो भी मैच करके देखो यह सर मिल गया सर यह फोटो इस टीना से मैच होती है सर हाँ यही टीना है अगर इसका नाम तो शेफाली है और यह एक्टिंग करती है सर एक्ट्रेस है एक्टर में तो पर सब फिट हो रहा है सब फिट हो रहा है किसी ने यह इस विशान लेही इस लड़की को कहा होगा कि तीन-चार दिन के लिए एक्टिंग करना अगर बेचारी को एक्टिंग करना मेंगा पड़ गया है इस शेफाली के माबब को प्योरो में पुला हूँ अगर अमें मालूम होता कि ऐसा होने वाला है तो हम उसे कभी जाने ना देते हैं आप लोंको मालुम था कि शेफाली ही विशाल से शादी करने जा रही है हाँ हमें मालूम था आप लोगों ने जान बूच कर कैसे ने बच्ची को मौत के मुह में ढकेल दिया विशाल अब मने घर आया था अब ना क्या होगा मुझे देखो मैं तुम अपने बड़े भाई स अंगल चिंता मत करो शादी वाले दिन मैं सिम्रन के साथ भाग जाओंगा और शेफाली टीना बनकर मेरे घर में बैठी रहेगी जब तक कि मैं दूर ना चला जाओं किसी को पता भी निचलेगा कि मैं और सिम्रन भाग गए हैं बस काल उसमक्त अमने शेफाली को रोग दिया होता तो अज ये नौबत ना आती आई से किसे रुड़ने हमने मजबूर कर दिया प्रेडिक्स ये तो ये तो वो ही लगती है जो हमारे पस बैसे लेकर आई थी असली टीना कहा है क्या किया तुमने उसका नहीं मुझे नहीं मालूम जूट फिर जूट देखें मुझे नहीं मालूम के विशाल ने असली टीना का क्या किया तुमने तुमने उसका नहीं मुझे नहीं जड़िए अभी जड़ी अभी जड़ी पाफ करो जो पैसे आलो के एफिस में से विशान ने चुराय थे और जो बाद में चोरो ने लूटे थे वो बैंक से आय थे नहीं नोट से तो सके उतने शेहर के दुकानों रेस्टोनेंट्ट मेजा करो ने नंबरस बाट दो हो सकता है कोई चोरोचका आजाए जिसके बास बनो नो ठाँ जो अज़ा ज़रा मुझे कुछ एंटिसेप्टिक और एंट गिलर देदेना और हाँ इस चोड पर बादिंग एक बढ़्ती देना अज़ा पॉक्राप इसक्षान आप लगास कि लिए नियमास बगनते दुराशक अज़ा ज़ा जिए फीमास अज़ाशक प्लका नवेट धूरास ज़्स प्तीर के लिए ज़ता नियाश्म एंटार के लोगाँ आप इसक्तानी ज़तानी सा बादारी टीर हाँ कहिए वही गुंडा तो नहीं जिसके बारे में C.I.D. ने गुला था elo, करे अ केझए लादी घुजए करे लादी वहें लादी लादीज हाते है गलाए हैं रारी गटिसे रार दो गर एिल शाओ ठार जाली कर लारी जब हैं टार हुआQué उिए ठार, विल विल्लुखर ज़सा अड़र है族 में भॉपरा गलoga के जाली थीं दोकर तार रार था ठार हैं तो कि कि द जड़, बारेकल, बारेकल, जड़, बारेकल, जड़, बारेकल, जड़, बारेकल, जड़, जड़, बारेकल, जड़, जड़, बारेकल, जड़, बारेकल, जड़, जड़, बारेकल, जड़, जड़, बारेकल, जड़, बारेकल, जड़, बारेकल, जड़, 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 पैसे नहीं पैसे दिये ते तो नहीं उसको बड़ नहीं चाथा था अपनी जयान बचाने के शकर मता गलती से विशाल बारा गयाए यह दीना है का अपनी ज्वाले बंगलेबे एफ़ जो? और दे अण तो कहली लगा वरा? बेर बेड़े जा जाकर देख। कर दो, कर लायई से अ, कर लेसे दू? यह तो चीना है? हीना? कि आप लूग कि आप लो लूग कभरामाध थम लो क्से लोग C I D C किसने बंदा तुम्हे आपे? वे विशाल विशाल? विशाल मुझे दोका दिया चार दिन सुबह यहा पिबेक, लेके जाओ इनचे तुमार, जाल नेके जाए चलिए विशाल ने टीना को बांग करका है सर, यह लड़की टीना नहीं है क्या? हाँ सर मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ क्योंकि क्योंकि चार दिन पहले उस लड़की ने मुझे पैसे दिये थे और यह कह रही है कि चार दिन से यहां पर बंदी दिये सर यह जूट बोल रही है ऐसा कैसे हो सकते है? मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ सर मतलब इस टीना ने तुम्हें पैसे नहीं दिये थे? नहीं सर जूट बोल रहा तो सर जर बताँ, चकर क्या है? हाँ? उस दिन सर जब मैं पैसे लेने के लिए आया था तो वो फोन पे बात कर रही थी उसने बुरका पहन रखा था और उसने मुझे सिर्फ इशारा किया था कि उदर टेबल पर पैसे रखे हैं ले लो तो? तो उसके हाथ में मेहंदी लेगी थी सर इस लड़की के हाथ में मेहंदी नहीं लेगी है और कुछ ही हाथ है? सर उसने एक महंगी सेंडल पहन रखी थी जिसमें डायमंड जैसा कुछ लगा हुआ था डायमंड लगा? सेंडल? हाथों में मेहंदी? कहीं कोई शादी में से तो नहीं बढ़े एक काम करो सभी लोगों को आलो के घर में बोलो जो लोग शादी में आये थे और एक बात उन सब को बोलो कि वो लोग वही कपड़े पहन के आए जो लोग शादी में पहन के आये थे यह च्शाब लगा रखा आप लोगों है? कुछ नहीं बस थोड़ी देर की बात है बाद में सब कुछ चीक हो जाएगा लिके आप लोग कर के रहे हैं? आप लोगों के मूँ धख देंगे क्या? जिया फेस कबर कर देंगे आप लोगों के क्यो? पहचान चुपाने के लिए बाद में एक आदमी आएगा वो बता देगा कि आप में से खूनी कौन है अगर आप चहरा ही धख देंगे तो पहचान कैसे होगी आप लोग प्लीज कॉपरेट कीजिए जेरे धख तो लीजिए मैं नहीं पहनूगी देखिए आप लोग कॉपरेट करेंगी काम जल्दी हो जाएगा पाइम पचेगा आइए, प्लीज अबलोग प्लीज इधार प्लीज एक लाइन बना लिजे, प्लीज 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 लेके आओ से जो लो जो और से एक एक वैर देखिए और याद करने की कोशिश करो उस रात तुन्हें कॉनसे सैंडल देखिए रहे इक है? आओ, जल्दी आओ, अने दख़ाल से आओ, जल्दी आओ जरप्वाद दिकाए अपने अचе जल्द्मकी कॉनसे भाए आओ, शह से शरी प्लीज सर, यह है वो लड़की, इसके पैर में वही डाइमंड वाली सेंडिले सर, और इसके हाथ की मेंदी भी वही है, यही है वो इंको छोड़के बाकी के सब लोग भाजाईए, आप सब भाजाईए, प्लीज अच्छा तो आप हैं जरा मोखड़ा दिखाईए आपका, देखे मैंने कुछ नहीं किया, नकाब हाटाईए वो, आप, इयाची, वे रो, अब आप कहा रहा हैं, हाँ, मैं कही नहीं जा रहा हूँ, कही नहीं जारहा हूँ मैं उसे मारना नहीं चाहता था मैं तो सिर्फ उसे सबख सिखाना चाहता था सबख? कैसा सबख? जब मुझे पता चला कि निशाल अपने ही कंपणी में चोरी कर रहा है तो मुझे बहुत भूद धक्का लगा हम भी टीना को बरवाया ताकि सारा का सारा इलजाम विशाल परा सके विशाल को लूटने के लिए उन घुंडों को हम नहीं बेजा था मगर अब यह नहीं चाहते थेंगी वो लोग विशाल को हमार डालेंगे मगर जिस टीना को आप लोगोंने मरवाया वो टीना नहीं शेफाली थी शेफाली? जेयां, असली टीना को विशाल ने एक बंगले में कैद करके रखा था तकदीब भी कितना अजीब खेल खेलती है ना तो आप लोगों को पता था कि विशाल ने असली टीना को खिटनाइप कर लिया है और ना विशाल को पता था कि वो पैसों से भरा बैग आप लोगों नहीं चोरी कर वाया है अब सिंदगी भर जेल में सड़ना आप लोग अब जिन्दगी भर जेल में सड़ना आप लोग तुम नहीं जा रही है नहीं मुझे कोमल की चिंता हो रही है क्यों क्या हुआ है कोमल को पता नहीं अजीब सा परताब कर रही है कोई बात कर तो किसी बात का जवाब नहीं दे रही है लगता है बाकी मौत का बहुत कहरा सद्मा लगा है उसे हमें उसे अखेला नहीं चोड़ना चाहिए था पर पर वो भी है कहा पता नहीं अभी तो यहीं थे कहां चलीगे कोमल कहां जा री हो तुम कहां जा री हो आउट जै चैस कॉमल, यहां तुम्हाई मा का अंतिम स्थास्कार हो रहे हैं अब तुम आफिस जा रही हो अर्य, अगर मीटिंग के देरी हो जाएगी तो क्लाइंट हाथ से निकल जाएगा क्लाइंट? तुम्हें आज के दिन भी क्लाइंट के पड़ी हैं? लेट मी गो! मैं? अज्चा हो गया ऐसे? ऐसे बहुत करी है है यह राजीव, डोंट यू थिंक आज हमी कोमल के घर जाना चाहिए? अफकोस, जाना तो चाहिए बस एक काम खुतम हो जाए, परे चलते हैं अगे मैं? बहुत दुख्ववा आपकी माँ की मौत के बारे में सुनकर गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग क्या बात क्या है? सब कुछ ठीक है ना? जी मैं तो यसे सब के सब खड़े खड़े मुझ क्या देख रहे हो मेरा? चरो जो के काम को रहा अपना? नॉंसेंस, बोला! ये क्या? आज के दिन भी कॉमल ओफिसमे? वरी स्ट्रेंज यस मैं बोला मिले ग्रीन टी बे जिंजर और धान रखना चीनी सिव एक चमज यस मैं कॉमल तुमल तुमाज के दिन ओफिसमे? क्यों? वास्त प्राब्लम? तुमल तुमल राजीव आज इसकी माँ का अंतन संसकार है लेकिन ये तो ऐसे बेहव कर रही है जैसे कुछ हुआ ही नहो मुचे लगता है बेचारे को बहुत गहरा सदमा लगाए इसी लिए इस तरह बरताव कर रही है कुमल कुमल अचानक ये खबर मिली तो कुमल हम सबको सुनकर बहुत दुख हुआ कुमल हमने सोचा कि एको कुमल हम लोग तुमारा दुख समझ सकते हैं ये ये अंडरस्टांड बट कुमल कुमल तुम कुछ गोर क्यों में रही है कुमल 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 क्या हो गया कुमल अंचे खटो घए कुमल कुम्ह तुमें क्या हो गया ऐंखे खोन कॉमल! कॉमल आखे कोड़ो! Oh my God! ये क्यो हो गया तुम्हे? कॉमल! या कॉमल इस जैड है ये कैसे हो सकता? अभी ये तो जिन्दा थी ये इसे क्या हो गया? सर, हर बार हम लोग लाश लेके फोरेंसिक लैब में आते हैं इस बार लाश हम से पहले पहुँचगी ये शायद इसलिए मुस्करार है क्यो? ये भी तो जगता है वीजी के डॉक्टर तारिका ने कोई जोक मारा हो अच्छा? अरे हाँ तुम्हे ने मालूम डॉक्टर तारिका कैसे कैसे जोक मारती है अच्छा वो हाँ हाँ अरे सर मुझे नहीं मालूम होगा तो फिर किसे मालूम होगा? हाँ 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 तुम्हे नहीं मालूम होगा तो और किसे मालूम होगा? Okay, Abiji, how know you how does that? मुझे? मुझे तो वो…. और भी, बॉलो, बॉलो! वो दी? भार का तुही बुलो, खे का? ばい AJ, आपको कैसे मालूम, कि मैं भी जोक मार सकती हूं? मैंने आपके सामने तो गभी को जोक मारा ही नहीं. Okay, Abiji. गुंगे लाल ने अपनी डारी में लिख लिए एक तुम्हे तारीका ने कभी कोई जोक निमा लिखने दो ये केस का दमोने के बद मैं भी इसकी डारी लिखूँगा ना के लिखना भूल जाएगा अब उन्दर है काम की बात करें सर इस लड़की का नाम कोमल है उम्र 27 साल ओफिस में थी जब इसकी मौत हुई स्टाफ को लगा की हाट अटक है अरे बापरे इतनी छोटी उमर में हाट अटक लेके ने हाट अटक से नहीं मरी है तो फिर कैसे मरी है जहर से मरी है इसे जहर दे करके मारा गया है जहर ओफिस में जहर और यह कोई मामूली जहर महीं है बाद यह स्लोप वाज़न थोड़ा थोड़ा दगातार दिया जाकर आया है अधो सर खुनी काफी लंबे समय से प्लानिंग कर रहा था हम एक किनटे इसक्रिन के तरफ देखिया है यह फोटोग्राफ देख रहा है आप यह कोमल के बाल का फोटोग्राफ और यह जो बीच में निशान है यह जहर के निशान है जो कोमल को दिया गया जैसे जैसे जहर शरीर में आता गया उसके ट्रेसेज कोमल के बालों में दिखाई दे रहा है वो, इसे देखकर तो लगता कि कॉमल को करीब-करीब रोज कोई जहर दी रहा था बिल्कुल ये पालो में जहर कब तक आ जाते हैं? करीब दस बारा जिन बार इसका मतलब हम लोग बता लगा सकते हैं कि कॉमल को आखरी बार जहर कब दिया गया था? जे बिल्कुल, कॉमल को आखरी बार 10 एपरिल को जहर दिया गया था सर अगर कॉमल को हर रोज जहर दिया जा था तो इसका मतलब यह है कि जहर देने वाला इंसान कॉमल के आज पास ही रहता होगा घर में या शायद आफिस में बिल्कुल तो यह आप जो हर सेग्मेंट में ये गैप देख रहे है ये इस गैप का मतलब ये है कि इस दिन कॉमल को जहर नहीं दिया गया और ये एक सेग्मेंट साथ दिन का है और ये गैप हर साथवे दिन परता है साथवे दिन पर क्या है? एक साथ वे दिन गाप मतलब जुप्टी का दिन तो में हुए यह संडे मतलब सर जैर ओफिस में दिया गया है संडेज को तो तो भी ओफिस आता नहीं यह भी जाती होगी हाँ आप लोग को सेंपल सिखटा कर सकते हैं किसे बैक कोमल की खानी पिने की चीज़े है अपने अपने मेक अप का सामान जैसे लिप्स्टिक पाउडर वगएरा इन सेंपल्स के अलेलिसे से हम यह बात पता कर सकते हैं किसे कौन साजय पिया जाना था बताने किसका साया पढ़ गया हमारे खांदात पर अभी बदना कि चिता किराग ठंडी पर रही हूँ लेकर कोमल तो एक बहुत अच्छी लड़की थी और उसके किसे से कोई दुश्मनी नहीं थी तो उसे किसी ने क्यों बारा हा मगर खूल तो गुआ है और ये खूल कोमल के किसी आसपास वाले ने ही किया है वैसे आप लगों का रिष्टा क्या है कोमल के साथ जी मैं आसता हूँ कोमल की सबसे अच्छी दोस्त और ये सनी है उसके साथ कॉलेज में पढ़ता था और ये तनवी आंटी उसकी बुआ तुम कोमल की सबसे अच्छी दोस्त हो तो फिर कोमल ने आपनी परेशानी के बारे में तुमसे कुछ तो डिसकुस किया हुगा जी उसे कभी कोई परेशानी थी ही नहीं वो तो हमेशा खुश रहती थी और दोसरों को भी खुश रखती थी पिछले कुछ दिनों से उसका बरता वाजीब सा लग था आपको जी नहीं अलेकिन अपनी मा की मौत का काफी सद्मा पहुच आता पिचारी को जी हाँ अपनी मा के अंतिम संस्कार के दिल भी वो तैयार होकर आफिस के लिए निकली और उसकी आखों में एक आसू तक नहीं था और निकलता भी कैसे जहर जो फेल गया था उसके सारे शरीम में जहर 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 से मौत हो यह कुमल की और यह जहर उसे किसी अपने नहीं दिया है यह तो कोई आफिस का आदमी है या पिट घर का कोई यह आप क्या कह रहे है हम सब तो उसको बहुत प्यार करते थे हाँ और उस प्यार का अंजाम भी तो हम देखी रह ना कुमल की लाश क्यों अबजीत डॉक्टर सारुन की जो कुमल के खाने पीने के और मेकप के सामान की सैंपल दूनागे सब उठा लो वैसे कुमल ने कभी अपनी ओफिस के माहूल के बारे में कुछ बताया था आपको अज़ा क्या आपको किसी परशक है जी नहीं मुझे वो सब पता नहीं मैं कभी ओफिस नहीं गई आज अब से बना बिमार रहने लगी कुमली ओफिस जाती थे पिर भी कभी नकभी कुछ तो कहा होगा उसने अपने ओफिस के बारे में, ओफिस उफिस के काम के बारे में लोगों के बारे में कुछ नहीं वो अपनी प्रोफेशनल बाते हमें नहीं बता दी थी आप सांभली यह सारे सांपल्स तुम फोरें से गलाब में पीछवा दो परहा हूं इस कोमल के ओफिस के दोस्तों से जा कर मिलते हैं जी कहिए किसे मिलना चाहते है आप लो हम सी एडी से हैं हो मगर बात क्या है बात यह कि कोमल मैडम का खून हुआ है और उस सलसिले में हम यहा है क्या कोमल मैडम का खून हुआ है जी यह और हमें शक है कि उसका खून आप लोगों में से किसी नहीं दिया है जी क्या कह रहे हैं आप कौन जी मेरा नाम शरत है और मैं यहां का मैनेजर हूँ लेकिन यह कोमल मैडम का खून कैसे हुआ है किसी ने उसे जहर दिया और हम यहाँ वही पता करने आए हैं कि वो ओफिस में क्या-क्या खाती पीदे थी वैसे कोमल मैडम को ओफिस में खाना बिना कौन सर्फ करता था जिनते लिए चाए बाए और नाच्ता खोला ही लेकर जाता था है जब खोला है ठोन है अजिए भुला है शुक्त कला ओऊ ऐं कोफ वो जब Coffee औरीचना है अचpur मक्राइब का उय्यादा से नही आख को यदभ खालो को माने कुछ नहीं किया यह जदẬ आर आव कुछ कियал यह बताओ गोमल मेंडम रोज खाना क्या खाती थी? साथ, सुभद चाय पीती थी, अद्रक वाली, ग्रीन टी, और फिर तोपर का खाना, वो तो वो घर से ही लाती थी बताओ सुभद के चाय और लंज के अलावा वो यहां पे कुछ नहीं खाती थी? जी नहीं देखो, ठीक से सोच के बताओ, यह खून का मामला है, समझें? साब, पिछले दो साल से उमका यही टाइम टेबल है, सुभद अद्रक वाली चाय पीएगी, और फिर दोपर का खाना अचा, यह कोमल खाना अकेले खाती थी या साथ भी कोई और भी होता दोंगे? वैसे तो दोपर का खाना वो राजीव और रिया मैडम के साथ करती थी, कैंटिंग में, कैंटिंग में, लेकिन अभी अभी तो तुम ने काहा कि कोमल घर से खाना लेकर आती थी, हाँ, मैडम तो घर का खाना ही खाती थी, पर राजीव और रिया मैडम के साथ कैंटिंग में तरके इस राजीव और रिया ने कुछ मिला तो ने दिया कुमल के खाने में? आप सकता है मैनेजर सब ये राजीव और रिया का है? पिलाओ ने जी वे दोनों इस वक्त तो आफिसमें हैं आफिसमें ने ने हैं? तहाँ गैड़ा? जी जब से गुमल मेडम के मौत हुई है तब से ही वो लो गायब हैं गायब है? दोनों के दोनों? जी मैंने फून पर कॉंटेट करने की कोशिश की लेकिन उन दोनों के फून भी बंद हैं तमहाले, दोनों में एक साथ उफिस आना बंद कर दिया और दोनों के फोन भी बन दे यो दोनों आपस में सिर्फ दोस्ती हैं या कुछ और भी? जी वो एक दूसरे से प्यार करते थे ओ, प्यार करते करते गायब हो गया अब पर गायब क्यों हो गया सर, उन दोनों ने ही कोमल को मारा होगा नहीं सर, उन दोनों की थो कोमल मेडम से बहुत अठी दोस्ती थी वो भला उसे क्यों मारें वही तो, जिस दिन कोमल की मोतुई उसी दिन से दोनों का आप है और दोनों का फोन भी बंद है आप, इस तरह उन दोनों का एड्रेस देना इस लगी राता से, दर्वाजों पे ताला लटक रहा होगा हमारे स्वागत के लिए द्याक इदर की जब मोत आती है तो शेहर की तरफ भागता है जरूर इस राजियो का कोमल के खून के साथ तो ही न कोई संबन्द है और इसलिए ओ भागा यहां से तरोज़ दोड़ दोड़ो को सकता अंडर कोई सुराग मिल जाए जिससे हम राजी तर पाहूं सके हाँ अँआँआँए अँआँड़ो अँड़ो हम मेरे घर क्या लगे क्या होना है आपकी तारीफ वाँ मेरे घर आकर मुझ से ही पूछ रहे है आपकी तारीफ मनोरमा नाम है मेरा मनोरमा जी हम लोग C.I.D. से हम राजीव से मिलने आएं राजीव से? जी. मगर किया क्या है उसने? एक खुन हुआ है खुन? जी हाँ. शायद खुन राजीव नहीं किया है ये क्या कह रहे हैं आप? अरे राजीव तो बहुत भी डीसेंट लड़का था ज्यादा तर खुनी बाहर से डीसेंट ही लगते हैं मनोरमा जीव क्या आपको वालो में खाया है भी? नहीं, वो तो मेरे मताम में फिरायते रहता था और कली घर छोड़के चड़ा गया भो क्या? इसका कुछ सामान आया भी बी घरता? नहीं, अब राजी भी यहां नहीं है तो उसका सामान या कैसे हो? वो तर सब कुछ साथ लागया है का गया तो कुछ के कर गया? नहीं, कुछ भी तो बोला नहींगो मगर जाते जाते और मुसीबत मेरे गड़े डाल देह है इसलिए वेकेंड राजी होटल दूहार भींट ने था? जोटी भूहारवर जोड़ अ गर में कोई है? नाजी बाजी कोई आया है तो औन है? प्रचे हम लोग CID से CID? समझी क्या हुआ है? रिया ठीक तो है न? लेकिन माजी हम तो रिया से ही मिलने आए रिया? लेकिन रिया तो रिया नहीं है कर रात भी चली गई है चली गई? कहा? कहा चली गई? मालूम नहीं कर देर रात किसी से फोन पर बात करे थी बहुत परेशान लग रही थी क्या कह रहे थी? कुछ सुना पने? हाँ वो कह रहे थी क्या हम ऐसा नहीं करना चाहिए था फिर उसके बाद? उसके बाद समन बांधा और चली गई बोली कुछी दिनों में लाट आओंगे सब कुछ ठीक तो है ना? जी हाँ सब ठीक है आप बिल्कुल खबराईबत वो दो चार दिनों में वापस आ जाएंगे नौस्ते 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 अब ने बैचांते ये ये कुछ दिनों केले हमारे होटल में आएके सार अचा तो क्या-क्या तेनन दोग ने आपे किसे और से मिलेते हैं गोटल में आपे? इनको जगने से फुरसब मिलती तभी तो मिलते ना सारी जगना किस बात पे जगना हुआ था सर सर जगने लोग यहां आयते तो इतना उखी थे पतानी अचानक इनको क्या हो गया? आपस में जगना करने लगे, पूछे माच सार सीरे जगना हुआ था? माभारत साफ बीटर ने बिच में आने की कोशिश की उसकी नाग भी तोड़ दीना मतलब बाद हाता पाई तक पाई तक पाच गे जगा तो ही तो कह रहा हूं, सर तुफान सा मच्किया सेरा आप खड़े खड़े देखते रहे पता करने की कोशिश नहीं की क्या हुआ था दखके मार के भार निकाल दिया सार इनको इनका समान भी अने सड़क पहकते अच्छा ठीक, जब सुमेटर को बलाओ उससे बदागरते या क्या हुआ था ज़िए मैरी, मोहन को जड़े भीजो या अर्थ बड़े खतरनाग लोगे, सर एक वेटर की नाग तोड़ती उनोंने पॉपले मुझे सार, अपको मुझे बलाया था हाब हो हम लोग CID से है और यह पूछने आया है कि आपके नाग की यह हालत हुए कि इन दोनों को पैचानते हो ना मौन हाँ साब यह दोनों आपस में जगनने क्यो लगे थे साब एक फोन आया था राजुजी के लिए साब आपके लिए फोन है आपके लिए फोटल के नंबर ते फोन किसका फोन है पता नहीं साब हलो तुम तुम्हे किसने कहा कि मैं यहाँ पर हूँ यही मैं तो आफिस के काम से आया हूँ कोई नहीं है मेरे साथ बिल्कुल अके नहीं हमें क्या पर्या क्या अरही हो तुम राजी खोल कर खो़ल कर क्या क्या हो गया मुझ से चोड़ी छुपे एप्वोन पे इससे बात कर रहे थे तो किसे बात कर Aufg chosen 엿कार पच्स यूँ बनो मत राजी मैं जानती हूँ तुमने पुर्सियर करूनी काम भी करवाए जो मुझे कभी नहीं करने जे यह से रादीवे जिया दीने मुनों दीने कोई सुन लेगा सुन लेगा तु सुन लेने दो राजीव मुझे फॉन दो जिया फ्लीज दो मुझे देखना तुम किसे बाते कर रहे थे तुम अज़ा लिए रादी इन फींने फॉस रहाध healthcare और इस प्रह से मेरी नादी कॉर्भान ही हो यह सह और इस पहले सर वह TWO सब्लम हम भी सक भी और ने हुथा के बात है वह फॉन कॉल concurrent किसको नहीं पता सर्थ कुछ को खास बात होगी उस होने प्रफॉन कॉल में तब ही तो इन दोनों के बीच में इतना बड़ा चगड़ा वा मैंनेजर सार पता चल सकता है न किस नंबर से फोन आता राजिव कि प्रफॉन किसर हमारे बाहर से जो भी गॉल आता उसका रिकोड रहता है चलिए रिकोड इखाई हो चलो आई कि अच्छाण के अच्छान क्यों बूला लिया बस को मल की माउद जहर की वज़े से नहीं होगी अधि ओनले बात लेशे को आप से पहले कहा था कि सिथान खाथा इभूल जाओ अभी नहीं बात पटा लग्माल की मौद जहर सेनई हुई मौद दवाही की ज़ेए गुरहिए को यॉकल कौंसी दभाई नमो फो दिना जो फो नमो फो दिना जो Sum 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 Sumo स्पच्बरिया पस गया व्रयक्षर क्ते भ ने रिश्टारण अच्शा ये दभाई किस बीमारी के लिए कि लिए याथ जिसमें इंसान के दिमार्ग में कुछ ऐसे बद्लाव आते हैं जिसे उन्हें सीट आने लगते हैं मगर कोमल को तो यह बीमारी में गिती है तो भी इसे दवाई दी किसमें और जब तक कोई डॉक्टर लिखकर करना दे वो यह दवाई खरीब नेशपता है कि अभी सभी डॉक्टर से पूछता करते हैं तो इस जिवारी का इलाज करते हैं सर उस पर नंबर का पता कर जाते हैं जो हटेल में लिए किसने किया था और किसी अंजली नाम की लड़की ने किया था और यह रहां उसका अड्रेस है जी आप अंजली है जी लेके आम दुशित से अंगल जी है एक किम्से सिआ एडी सिआईडी से अईए आप अप राजीव कर जानती है यह नहीं वो मेरे पती हैं मैं उनकी एक रोलती पतीजे है पर ना उन्हें इस घर के फिकर है ना मेरी अच्छा आप राजीव की पत्नी है जी हां पर बात क्या है आप लोग राजीव को क्यों रूब रहे हैं एक्चलि हमें शाख है कि राजीव में किसी रिया नाम की लड़की के साथ मिलके अपनी बॉस कोमल का खून कर दिया क्या रिया के साथ कितनी बार कहा था मैंने कि उस रिया से दूर रहे हैं पर उन्हें मेरी एक नमाने आखिर फैसाई दिया ना उस रिया ने मुंसे ठीक तर आप साफ साब बताएंगी बात क्या है क्या पताओ सर अच्छी खासी शारी जुदा जिंदगी थी हमारी जबसे ये रिया उनके जिंदगी में आई है उनका धान मुझसे ज़ादा रिया पर रहने लगा को अखात एक खलाब हो अरत है कुछ अंदाजा है आपको इसक्त के दोनो कहां होगे पता ने कहां होगे वो क्या का देरा टीकए ठीक हम लोग पांचते हैं सफ मोङ साइको थेरापीस का पता चल गगा है यहां एक खुन हुआ है उसके सिलसिले में यहाँ किसका को मल को मल इसके एपिलेप्सी का इलाज कर रहे है लिकें उसका गुन किया किसने शयाद आपने प्रेज़ के तो कॉमल नहीं थे पिर भी आप उसे एपिलिपसी की दवाज दे रहे थे क्यों आपको जरूर कुछ गलत हैं नहीं हो रही है बीना भीमारी के मैं क्यों दवाज दूगा किसी को आपको पैसे किसमें दिया थे कॉमल का गलत दिलाज करने के लिए हां देखें इस तर आप मुझे पर गलत इंगा सकते हैं यह रिपोर्ट देखें आप इसमें साफ साफ लिखाए को उसकी मौत स्लमोफोब बिना जॉल नाम की दवास हुई है इसे आपने प्रस्क्राइब किया था लेकिन यह लड़की तो कॉमल रही नहीं अपना चश्वा ठीक कीजिए और ध्यान से देखिए अगर यह कॉमल निये तो पिल कॉन है मुझे क्या पता मेंने तो इसे लड़की को पहले कभी देखा नहीं इसका मतलब सिर्कोई दूसी लड़की कोमल बनकर अपने इलाज करा रही किया है तो श्याद वही लड़की कोमल को यह दवा दे रही होंगे है आप ज़रा यह फोड़ोग्राफ देखिए है क्या इन में इसे वो लड़की है जो कोमल बनकर आपके आएगा है यह कोमल है जिसका मैं इलाज कर रहा हूँ आप अब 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 हो किया था है कि एक तो हरो प्रिया इतने विजों तक तक प्रिबू कर दें और उन्हें पता भी अधिका नहीं पर पोचे वाँ यह दोनों भी आप प्लानिंग कि थि इन लोगने उसके पात नहीं कोमल यह दिनों एक साथ बैटकर खना खाया करते हैं जाया फुसी दाउरान ये दोनों इस कोमल के खाने में जैर्वानी दवाई देख करते हैं अगर इन रोंग ने ये सब समझ के किया तो यह भागें ये तो मालू होगा ही लिए ये जैसे यह भागें भी जाएंगे आज नहीं तो कल इने पैसों की तो दददद पड़ेगी हैं ना ये सबस्ता इसी बैंक्सर निकल वाएंगे या पर किसी एटीम और दोनों जगा हम पि ये लोग हमें पता चल जाएगा और ये लोग पगड़े जाएगा अगर इसना पता चलना चाहिए कि इनों एक तब कभ और ता कहां से निकल वाएंगे हम उनकर पॉँख सकते सर्जिज दिन कॉमल का खूल हुआ उर्जिन रिया और राजीर ने अंधेरी के एटीम से पैसे निकाले थे हैं भागने के लिए पैसे ही जाएगे थे ना उने उसके बाद उसके बाद कहां से निकाले कर रात उनोंने पैसे निकाले कोलापूर से निकाले कोलापूर इसका म तो जब खाने पिने के लिए पैसे ही ने रहेंगे, तो ज़रूर खुछ न कुछ गल्दी करेंगे साथ, और जहां थी बीच पहे हैं, भाहर निकलाएंगे. रेज गुड़ आइडिया तेया, तो फिर चलो, कोलापूर में जाकर ढूंडे की तहियारी करो. अरे, कोलापूर में, पूरे कोलापूर में उन्हें कहां का ढूंडेंगे सर? पेडरेक्स, भागते हुए मुझे न कहां जाकर ठेरेंगे, किसी होटल में या किसी लौज में. लेकिन सर, वो किसी यार दोस्तों के घर में भी रुख सकते हैं. लेकिन पहले हम कोलापूर के होटलों से को शिरुबात करें, तो फिर चलो, कोलापूर चल देगे. अजिए रुणी की चाबी, हुम लोग शेक आट कर रहे हैं, जरा बिल बना देखेंगे. आद रहा, मिले क्या? यहां पर तो नहीं है. रहा, ठैन से देखो, ठैन से देखो. हो सचता है, वो भीज मदल का रुके हो. ओके. चार दिन हो गए, सर. हम लोग अलग-अलग लॉज में रुके हुए. अभी तो कोई नहीं मिला. इस तरह से ढूंटे रहना, सर. तो हमारे जूते घचांगे, सर. फेडरिक्स, वो लोग है तो कोलापूर नहीं, संजें? आजया. नहीं, अभी तो इसका पता नहीं चला है. एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट रहा. तीतर मिल गया है. अहां, यहीं, चांटी गूस लॉज में है. तो जल्दी से आज़ा. होग. आजया. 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 हावाए हुआ है कि यहां दर है को लड़की में इसाथ में लड़की भी उपी रिया है को रहा है लेकिन लेकिन ऐसे केसे हो सकता है राजी मेरे बैंक को उपे तो पैसे थे अब हम क्या करेंगे मुचे तो लगता है कि CID हमारा पीछा करी है और उनोंने हमारा अइकाउंट को सील करवा दिया अब हम क्या करेंगे मैं पैसों का इंतिसाम तो करना हुआ क्या अब और यहां रुपना खत्रे से खाली नहीं कि अन्यों अस्तार कि बात कि मैं अश्तार कि अजुके अश्तार मैं बात कि मैं देखा उसने किसे बातों को गाल दी अजा जाओ, लाओ मुझे फोन तो मैं अभी उससे बात करती जुके फाइदा बहुँए फाइदा था लिए वह हमारा भून नहीं उठा रही जञता है वह भुप्षाम पलौ पलौ हम्त भी घृत करने भाजी की हुआ इसे जिए जिए पच करेगी वह अं? असी के कहने पे तो हम लोगों ने कों म सफेते के मार दिया आप भू हम्तभारी मदद नहीं करेगी जी इसे नहीं हुच था उसे हमें बचाना ही होगा राजीव लेकिन वह ऐसा कुछ नहीं कर लगी मैंनो उसे धंकी भी दी थी कहा था कि उसने हमारी मदद नहीं कि तो मैं CID के पाद जाओ चांती हो उसने क्या कि असने लगी कहते हैं CID खुनियों भरुसा नहीं करते हैं कुं यह वश्भास नहीं करते हैं वह लूग पुछ Northern यह कैसे चंकुमे बस गय हम लूगार सिर्भी को मैं यह क्या करेंगे हम लूग कै क्या कि रिंगे हम लूग फोले से काम नहीं बिन्रेका अगर हम ढुपे अगर हम डूबे तो हम उसे भी साथ लेकर डूबेंगे तो इसका मतलब है इस चक्कर के पीछे कोई की सुना भी है यह सब क्या है सर्फ? हमने इन एक लॉज भी क्यों ने पकड़ लिया? यही एक परिका था इंको पड़ने पता है अब चुड़ाओ अजीव, तुम्ही इसका मतलब हुए अजीव, तुम्ही एक उपड़ने है यही होगा यहीज़ाँ आप उसका छोड़ो रही है आप अपसा खूड़ गर वह अचाए और खुच चैन से सो रही है यहीज़ाँ अजी़ पाइब यहोड़ने है उसके कोई जुरत्ति है तनवी जी, आपने बुलाया हम लोग आगए एक आप लोग सही वक पर आगए अठागे जो आप इना बादा गए तोनों कौन है आप इने ले जानते हैं यह लोग आपके लिए काम करते हैं और आपके लिए तो इने ने जानते हैं कह रहें आप यह बेरे लिए काम करते हैं तो यह बुद चुक्त जिसने तुम एक उमल को मारने के लिए पैसे दिया नहीं यह आरत वो नहीं है एको सच सच बता आरना तुम दोनों भी बच नहीं पाऊगे हैं मैं जूट नहीं बोल रही है वो और रहे हुआ हूँ आज आज। है, तुम ठपको भी कोमल ते पाथ पाथ पहचा दूगी आजी खड़े यो तुम तुम भी आजी वारू के पाथ केसे कमी एग जहा जो कोई कोई दूशा जिस प्खार दे कोमल कोमल कटे, विंग बखुचे भिखाए तुम लोगोंने जब तक कुनि को किये कि सजा नहीं मिलती, हम लोग चुक नहीं पिखते, समझे? बशाख सोथ, एस बारता महीं होगा, तर टाल क्या बार में लिखाऊऊगा? कि कोमल के कफिलों ने अहता को माले की कोशिश की, और बहादूर CID ओपिसर्स ने उसको बचाने की कोशिश में अप्नी घात बेदी, जहीं होगा जहीं हम तुम अभी मेजी समझा, अब तक में बदल में यह दिया, एव बढ़िया, अपी एक जालू बाइद पान का संची? कि अपने काना में देतो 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 अपन तो, कैसा लगा हमारा ये नाटक, हाँ? तुम येसे साथ को फिल से निकालने के लिए, हमने एक ब्लांग बनवारा था समझे? ले चले इसे, एक सहेली को दूसरी लोगों की बूरी नजर से बचाना चाहिए पचाना तो छोड़ो, अपनी सहेली का कुन ही करवा दिया तुम ने आया सहेली नहीं, बेहन थी वो मेरी बेहन? तो अपनी बेहन का कुन करवा थी वो शरम नहीं आई तुमें सौतेली बेहन थी वो मेरी सौतेली थी तो क्या हुआ? थी तो बेहन ही ना? मेरे डैड़ी ने मेरी माँ के होते हुए दूसरे शादी कर ली बंदिना से और बंदिना ने उनकी मुद के बाद हमें पैसे देने बंद कर दिये पूर प्याद में तरब तरब कर दम तोड़ दिया मेरी माँ ने कहीं ऐसा तो नहीं कि तुमने वंदना का भी ख़ून करती है? सहे दे के मारा! मैं तो कि पुरे ख़ून्दान को एक ख़त्म करना चाहती थी पर कॉमल को मालूं था कि तुम उसकी बहन हो? नहीं! कभी तो उसकी सहली बनकर मैं उसके ख़ड में घुस गई आकर पकड़ी गई ना? हाँ? अब राकर फागे तुमारे वो दोज है यह और राची बेवकूफ है मुझे क्या पता था? कि वो तुमनों इतने बड़ी मुर्ख निकलेंगे आस्ता? आस्ता? तुम तुम तुमनों यहाँपर? क्या हुआ? वो वो कॉमल कॉमल क्या हुआ कॉमल को? वो मर चुकी है सच यह आज आज मैं बहुत कुशूँ मेरे बहसो का सपना पूरा हो गया तुम खुशू और यहाँ हमारे जान भी बनाई है उसका क्या? क्योंकि? बेवकूप तुम दोनो तुम नंबर के बेवकूप किसने कहा था तुम दोनों सी यहाँ पर भागकर आहे के लिए किसी को किसी को शक हो गया तो तुम आसन चुपे हो अब तक CID वहाँ पहुत चुकियो और तुम एना प्लीज आहे हमारे पैसे जादो आसता पैसे लेके हम लोग कही दूर चले जागे सब कुछ थंता हो जाएगा ना फिर हम लोग लोट किया जाएगे पी नमारे पैसे जो देखो देखो इस वाग मेरे पैस पैसे नहीं है तुम आइसा करो अभी असमत यह से जाओ मैं कुछ करती हूँ और जब मैं फोन करो ना तभ ही वापस यहाँ ठीक है वापस मैं ख़ो करती हूँ कुछ करती हूँ जाओ यह से चाओ पार पर अज़ ऑड़ जाओ यह से जाओ अब ती मा की मौत का बद्ला ले लिया मैं इस वाह, तो अब खुशिया मना, तो अब खुशिया मना, बैंट बाजा मनगवाओ, डांस करो, अब नी बिरादरी वालों को भी बुलुआ प्योगोफ लर्दी, क्या मिला तुमें दो दो खुन करके, अबने दिल की बड़ा सी नि फासिक ओर्डर आने पक